आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच ऐसी आदतों के बारे में। अगर ये आदतें आपने अपने अंदर डेवलप कर ली तो जो मैच्योरिटी आप 50 साल में लोगों के अंदर देखते हैं वो मैच्योरिटी आपके अंदर 25 साल में देख सकते हैं। इस चीज को जल्दी से जल्दी इंप्लीमेंट कीजिए, अपनी लाइफ में सीखना स्टार्ट कीजिए और असर देखिए, लोग आपको ज्यादा वैल्यू देने लगेंगे। अगर आप खुद की वैल्यू बढ़ाना चाहते हैं, चाहते हैं कि लोग आपको मैच्योर समझे, आप मैच्योर होना चाहते हैं, ये वीडियो खास आपके लिए, वीडियो अंत तक जरूर देखें। वीडियो कंटिन्यू रहेगा, लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों की माइंड की कसरत के लिए एक सवाल। रंग बिरंगा गोल शरीर, करता सदा हवा से बात, भोजन इसका बड़ा निराला, खाता हवा और सो सो लात। जवाब जरूर दीजिएगा। सही जवाब देने वालों के नाम मैं हर संडे सुबह आठ बजे फेसबुक पेज और यूट्यूब पर लाइव अनाउंस करती हूँ, तो लाइव जुड़ना बिल्कुल भी ना भूल। अगर आप हमारे मंथ के विनर बनते हैं तो आपको हमारी तरफ से एक शानदार गिफ्ट दिया जाता है, तो हमारे कॉन्टेस्ट में भाग लेना भी ना भूले। तो चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहली चीज जो होती है कि हमारी आदत होती है बहुत ज्यादा बोलने की। हम हमेशा ज्यादा बोलते हैं, हम सभी लोग। साइकोलॉजिस्ट अपने रिसर्च के माध्यम से कहते हैं कि 90% झगड़े, 90% लड़ाइयां सिर्फ ज्यादा बोलने की वजह से होती है। अगर हम कम बोलने लगे तो वो खत्म हो जाएं। जितना जरूरत हो उतना बोले, जहां आपके बिना काम ना हो रहा हो वहीं पर बोले। किसी को समझाने की कोशिश ना करें। कम बोलना सोना और ज्यादा बोलना चांदी, ऐसा पहले के समय में कहा जाता था और ये बात सच भी है। अगर आप कम बोलते हैं ना तो लोग आपके बोलने का इंतजार करते हैं, लेकिन अगर आप ज्यादा बोलते हैं तो लोग आपके चुप रहने का इंतजार करते हैं कि आप कब चुप होंगे। आपसे लोग परेशान हो जाते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें अगर आप अपनी वैल्यू बढ़ाना चाहते हैं। दूसरी जो बात है, कभी किसी के सामने प्रूफ नहीं करना। कोई हमें कुछ भी कह देता है, कुछ भी बातें हमारे सामने अगर आ जाती है तो हम उसको प्रूफ करने के चक्कर में पड़ जाते हैं और जब तक हम प्रूफ नहीं कर लेते तब तक मानते नहीं, लेकिन प्रूफ होता नहीं है, बहस बढ़ती है। आप अपना प्रूफ करने में लगे रहते हैं, सामने वाला अपना प्रूफ करने में लगा रहता है कि वो सही है, आप सोचते हो आप सही है। तो चीजों को ज्यादा महत्व ना दे, ज्यादा प्रूफ करने के पीछे ना पड़े। प्रूफ वही करना है जहां आपको कोई अवार्ड या रिवॉर्ड मिलने वाला हो। जहां आपको कुछ नहीं हासिल होने वाला है वहां पे हर वक्त अपना टाइम बर्बाद ना करें, इससे आपकी वैल्यू कम होती है। तीसरी बात, लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं इसकी परवाह छोड़ दो। क्या कहेंगे लोग, ये सबसे बड़ा रोग है। कुछ ना कुछ तो लोग कहेंगे, आप अच्छे चलोगे तो भी कहेंगे, आप बुरे चलोगे तो भी कहेंगे। लोगों का तो काम ही है कहना। आप अपने रास्ते सही रहो, जिस रास्ते आप चल रहे हो वो रास्ता सही होना चाहिए, आप गलत राह पे नहीं चलने चाहिए। अपने आप में सही होना चाहिए, आपको अपने ऊपर विश्वास होना चाहिए कि आप सही रास्ते पे है। उसके बाद आपको किसी की परवाह करने की जरूरत नहीं है। क्या कहेंगे लोग, इस रोग को अपनी जिंदगी से हटा दो। अगर आप कामयाब होना चाहते हैं, वैल्यूबल बनना चाहते हैं और चाहते हैं कि लोग आपकी रिस्पेक्ट वाकई में करें, तो आपको लोगों की परवाह करना छोड़ना होगा। कभी कभी तो लोग हमारे बारे में कुछ सोचते भी नहीं, अपने आप में हंसते रहते, अपने आप में कुछ बातें करते रहते हैं, लेकिन जब हम उनकी ओर देखते हैं तो हमें लगता है कि वो हमारे बारे में ही सोच रहे हैं, वो हमें ही कुछ कह रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। हम सोचते हैं कि वो ऐसा कर रहे हैं, लेकिन वो शायद कुछ नहीं सोचते हैं। अपनी सोच को बदलना है, लोगों की परवाह नहीं करना है। चौथी चीज, ग्रेटिट्यूड रखें। जो भी चीज आपको अच्छी मिलती है उसके लिए शुक्रिया अदा करें कि आपको अच्छा मिल गया है। चार चीजें अगर बुरी हो रही ना तो उस पर ध्यान मत दीजिए, लेकिन एक चीज अगर अच्छी हो रही है उसके लिए ग्रेटिट्यूड होना बिल्कुल भी ना भूले। हमेशा ग्रेटिट्यूड रहे प्रकृति के लिए, अपने पेरेंट्स के लिए, जो भी आपके साथ अच्छे हैं, जो आपके लिए कुछ अच्छा कर रहे हैं, उनका शुक्रिया अदा करना सीखे। अपने आप में माने कि वो आपके लिए कुछ अच्छा कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि उसमें एक अच्छाई और चार बुराई हैं तो आपको सिर्फ उसकी बुराइयां दिख रही हैं, उसको आप कोस रहे हो। नहीं, अगर उसमें एक भी अच्छाई है ना तो उसको प्रोत्साहित करें। आप माने इस चीज को कि उसने आपके लिए कुछ अच्छा किया है। हर इंसान में, हर चीज में कुछ अच्छाई और कुछ बुराई जरूर होती है, ये आपके नजरिए पे डिपेंड करता है। अगर आप अच्छा देखोगे तो चीजें अच्छी दिखेंगी और हमेशा अच्छी चीजों के लिए ग्रेटिट्यूड रहे। पांचवी बात, आध्यात्मिक ज्ञान लेने की आदत डालें, आध्यात्म की राह पे चले, चाहे जैसे भी आप जितना भी कर सकते हैं, अपने आप को जानने की प्रोसेस पे आगे बढ़े, गीता पढ़े, अच्छी बुक्स पढ़े, महान लोगों की संगति में आए। आप जो भी करेंगे ना उससे आपका अच्छा ही होगा। लेकिन आध्यात्मिक राह एक इंसान के लिए बहुत जरूरी है अगर आप वास्तव में सुख और शांति चाहते हो। अगर ये पांच चीजें आपने कर ली ना, एक या दो महीने लगातार अगर आप करते हैं तो आपको फर्क दिखना शुरू हो जाएगा। आपके आसपास के लोग खुद कहने लगेंगे कि अब आप बदल रहे हो, आपकी लाइफ में कुछ अलग हो रहा है, ये आप महसूस कर पाओगे, आप वैल्यूएबल पर्सन बन जाओगे। तो क्या आप अपने आप को वैल्यूएबल बनाना चाहते हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
अगर आप इमोशनल इंटेलिजेंट बनना चाहते हैं, रिश्तों को अच्छे तरीके से समझना चाहते हैं, ई बुक को आप पढ़ सकते हैं। ई बुक को परचेस करने के लिए लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या अगर आप यह वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो मैसेंजर करके भी लिंक प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप काउंसलिंग चाहते हैं, one to one phone call पे बात करना चाहते हैं, या मुझसे लाइव जुड़ के अपनी समस्या का समाधान चाहते हैं, तो मंडे, वेडनेसडे और सैटरडे शाम आठ बजे फेसबुक पेज पर मैं लाइव आती हूँ। तो स्क्रीन पर फेसबुक आईडी शो हो रही है, आप उसे फॉलो जरूर कर लें। मैसेंजर करके call book कर सकते हैं और फेसबुक में लाइव जुड़कर भी अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज्यादा से ज्यादा करें, क्योंकि आपका एक शेयर किसी की लाइफ में बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकता है। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि जब भी कोई वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। फेसबुक पर है तो फॉलो जरूर करें और स्टार देके सपोर्ट करें। धन्यवाद।